नमस्कार। कक्षा बारह लेखा शास्त्र पिछले वीडियो में हमने अध्याय एक से संबंधित पढ़ना प्रारंभ किया था। पिछले वीडियो में हमने पढ़ा था साझेदारी के बारे में, साझेदारी किसे कहते हैं, साझेदारी की क्यों आवश्यकता पड़ती है, इसमें अधिकतम व न्यूनतम साझेदारों की संख्या, साझेदारी संलेख किसे कहते हैं, साझेदारी संलेख में किन किन मदों को शामिल किया जाता है तथा साझेदारी संलेख के अभाव में कौन से नियम लागू होते हैं। आज हम इसी क्रम में आगे बढ़ते हुए फर्म में अर्थात साझेदारी में शामिल साझेदारों के पूंजी खातों के प्रकारों के बारे में अध्ययन करेंगे। साझेदारों के पूंजी खाते से तात्पर्य जो फर्म में साझेदार शामिल होते हैं उनकी जो पूंजी होती है, उनके द्वारा लगाई गई पूंजी है, उसका हिसाब किताब रखने के लिए जो साझेदार के खाते होते हैं उन्हें ही साझेदारों के पूंजी खाते कहते हैं। प्रमुख रूप से साझेदारों के पूंजी खाते बनाने की दो विधियां होती है। पहली होती है स्थिर पूंजी विधि, स्थिर पूंजी खाता विधि, और दूसरी होती है परिवर्तनशील पूंजी खाता विधि। तो सबसे पहले हम अध्ययन करने जा रहे हैं स्थिर पूंजी खाता विधि के बारे में। जब सभी साझेदार यह निश्चित कर लेते हैं कि उनकी पूंजी में कोई परिवर्तन नहीं होगा, तो ऐसी दशा में साझेदारों के पूंजी खाते स्थायी पूंजी खाते कहलाते हैं। इस विधि में दो खाते बनाए जाते हैं। मैं आपको समझाना चाहूँगा स्थिर पूंजी खाता इस विधि से मतलब यह है कि मान लीजिए कि वर्ष के प्रारंभ में किन्हीं साझेदारों की जितनी पूंजी होगी वो वर्ष के अंत में भी उतनी ही रहेगी, विशेष परिस्थितियों को छोड़कर। विशेष परिस्थितियां क्या होती है उसके बारे में हम आगे अध्ययन करेंगे। अर्थात मान लीजिए कि एक फर्म में तीन साझेदार है, ए, बी तथा सी। इनकी पूंजी क्रम से एक लाख रुपए, दो लाख रुपए तथा तीन लाख रुपए है। तो वर्ष के अंत में भी इनकी पूंजी एक लाख रुपए, दो लाख रुपए व तीन लाख रुपए ही रहेगी। तो स्थिर पूंजी खाता विधि से तात्पर्य कि उन साझेदारों की पूंजी में कभी किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता होगा विशेष परिस्थितियों को छोड़कर। तो स्थायी पूंजी खाता विधि में दो खाते बनाए जाते हैं। पहला खाता होता है साझेदारों का पूंजी खाता, पार्टनर्स कैपिटल Account. इस खाते में केवल साझेदार द्वारा लगाई गई पूंजी का ही लेखा किया जाता है, अर्थात प्रारंभ में जो पूंजी लगाता है साझेदार उसी से संबंधित इसका लेखा किया जाता है। पूंजी खाते का शेष प्रतिवर्ष एक समान ही रहता है।
उस विशेष परिस्थिति को छोड़कर जब साझेदार अतिरिक्त पूंजी लगाने व स्थायी रूप से निकाले नहीं, वो दो प्रकार की विशेष परिस्थितियाँ मैंने आपको बताई है अभी कि या तो मान लीजिए कि कोई साझेदार अतिरिक्त पूंजी नहीं लगाता है या स्थायी रूप से अपनी पूंजी नहीं निकालता है, तब तक उनकी प्रारंभिक पूंजी या उस उनके द्वारा लगाई गई पूंजी है वो सदैव समान रहेगी। इस कारण इस खाते का शेष भी हमेशा क्रेडिट ही रहता है, अर्थात इसका कभी भी शेष डेबिट नहीं होता। तो याद रखना कि साझेदारों का जो पूंजी खाता होता है उसका शेष किस प्रकार का, सदैव किस प्रकार का शेष रहता है, तो क्रेडिट शेष रहता है। दूसरे प्रकार का जो खाता है वो बनाया जाता है साझेदारों का पूंजी खाता। साझेदारों के पूंजी लगाने व निकालने के अतिरिक्त अन्य सभी मदों का जो लेखा जिस खाते में किया जाता है वो साझेदारों का चालू खाता कहलाता है। इस खाते के क्रेडिट पक्ष में साझेदारों का वेतन, अगर किसी प्रकार का उनको वेतन मिलना है, कमीशन, पूंजी पर ब्याज व लाभों में हिस्से का लेखा किया जाता है। इस खाते के डेबिट पक्ष में साझेदारों के आहरण, अर्थात किसी भी प्रकार से उनकी पूंजी में कमी होती है, वो सारे लेखे किए जाते हैं। जैसे साझेदारों द्वारा किया गया आहरण, आहरण पर वसूला गया ब्याज, या अगर मान लो फर्म में किसी प्रकार की हानि होती है तो हानि में से हिस्से का लेखा भी किया जाता है। इस खाते का शेष डेबिट भी हो सकता है तथा क्रेडिट भी हो सकता है। अब देखिए साझेदारों का पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट तथा पार्टनर्स करंट अकाउंट का आपके सामने फॉर्मूला दे रखा है। इसमें एक तरफ ध्यान रखना है आपको एक चीज़ का, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में बाई बैलेंस सीडी इसमें छपा हुआ है, तो इसमें आप अपना करेक्शन कर लेना, बाई बैलेंस सीडी नहीं होगा, यहाँ बाई बैलेंस बीडी होगा। इतना ही है, दोनों का फॉर्मेट आपके सामने दिया गया है, ठीक है। अब देखिए कुछ महत्वपूर्ण बात है, यदि चिट्ठी में चालू खाते का शेष दिया हो तो इसका आशय है कि साझेदारों में पूंजी खाते स्थिर पूंजी खाता विधि से ही रखे जाते हैं। अर्थात हमने ग्यारहवीं क्लास में बैलेंस शीट बनाना सीखा था, उसमें सिर्फ हमने कैपिटल ही लिखते थे, परंतु बारहवीं क्लास में हम पढ़ेंगे कि कई बार जो साझेदारों की जो बैलेंस शीट होगी उसमें साझेदारों का कैपिटल अकाउंट भी लिखा आएगा और पार्टनर्स करंट अकाउंट भी लिखा आएगा। अर्थात अगर उसमें पार्टनर्स करंट अकाउंट लिखा आता है तो इसका मतलब ये होगा कि पूंजी खाता स्थिर पूंजी विधि से रखा जाता है। अब दूसरे प्रकार का खाता होता है परिवर्तनशील पूंजी खाता विधि होगा, उसका प्रारूप सेम ऊपर जो हमने स्थिर पूंजी खाता विधि पढ़ी थी वैसा का वैसा, परंतु इसमें जो उनकी जो पूंजी है वो और अन्य मदें इनका लेखा साथ में किया जाता है। अर्थात जब साझेदारों के पूंजी खातों के शेष प्रतिवर्ष बदलते रहते हैं तो उन्हें परिवर्तनशील पूंजी खाता कहते हैं। पूंजी तथा पूंजी को बढ़ाने वाली मदें जैसे अतिरिक्त नगद पूंजी, साझेदारों का वेतन, कमीशन, पूंजी पर ब्याज, लाभ में हिस्सा क्रेडिट पक्ष में तथा पूंजी में कमी वाली मदें जैसे नगद निकासी, आहरण, आहरण पर ब्याज, हानि में हिस्सा यह डेबिट पक्ष में दिखाते हैं। इससे पूंजी खाते का डेबिट या क्रेडिट दोनों शेष हो सकता है। आपके सामने इसका परफॉर्मा भी दे रखा है। अब प्रमुख रूप से स्थिर एवं पूंजी एवं परिवर्तनशील पूंजी खाता विधि में प्रमुख अंतर कौन कौन से हैं, तो इसमें प्रमुख रूप से चार प्रकार के अंतर होते हैं। तो आपके सामने अंतर का आधार, स्थिर पूंजी खाता विधि तथा परिवर्तनशील पूंजी खाता विधि दे रखी है। तो अंतर का आधार सबसे पहले खातों की संख्या। स्थिर पूंजी खाता विधि में दो खाते, पूंजी खाता तथा चालू खाता रखा जाता है, जबकि परिवर्तनशील पूंजी खाता विधि में एक ही खाता रखा जाता है, पूंजी खाता। खातों के शेष, पूंजी खाते का शेष अपरिवर्तित रहता है, पूंजी और लगाने या निकालने पर ही बदलता है, जबकि परिवर्तनशील पूंजी खाता विधि में शेष प्रतिवर्ष बदलता रहता है। शेष का प्रकार, पूंजी जो स्थिर पूंजी खाता विधि है उसमें सदैव क्रेडिट शेष दिखाता है, जबकि चालू खाते का शेष है वो क्रेडिट शेष दिखा सकता है, डेबिट या क्रेडिट दोनों शेष दिखा सकता है। जबकि परिवर्तनशील में एक ही खाता रखा जाता है, इसलिए उसका शेष डेबिट भी हो सकता है तथा क्रेडिट भी हो सकता है। व्यवहारों का लेखांकन, स्थिर पूंजी खाता विधि में पूंजी खाते में केवल पूंजी का लेखा होगा, अन्य लेन देन चालू खाते में होंगे, जबकि परिवर्तनशील पूंजी खाता विधि में सभी लेन देन चालू खाते में ही होंगे। अब उनको साझेदारों के पूंजी खाता रखने की हमने विधियों के बारे में अध्ययन किया। अब फर्म में मान लीजिए कि वर्ष के अंत में लाभ या हानि, किसी भी प्रकार का लाभ या हानि होती है, तो उनका साझेदारों के मध्य बंटवारा किस प्रकार से किया जाता है उसके बारे में हम अध्ययन कर रहे हैं। अर्थात साझेदारों के मध्य लाभ हानि का बंटवारा। लाभ हानि खाते द्वारा प्रकट लाभ या हानि बांटे जाने योग्य लाभ को लाभ हानि नियोजन खाते के द्वारा साझेदारों के मध्य बांटा जाता है। अर्थात जब हम पी एंड एल अकाउंट बनाएँगे तो उसके वर्ष के अंत में हमको किसी प्रकार का लाभ या हानि प्रदर्शित होगी, तो उस लाभ या हानि को साझेदारों के मध्य बांटने के लिए हम कौन सा खाता बनाएँगे, लाभ हानि नियोजन खाता। इसको हम इंग्लिश में बोलते हैं profit and loss appropriation account, लाभ हानि नियोजन खाता। इस खाते में साझेदारी संलेख के हिसाब से लाभों का नियोजन होता है। ये एक नाम मात्र का खाता है, याद रखना, कई बार परीक्षा में पूछा जाता है कि लाभ हानि नियोजन खाता किस प्रकार का खाता आता है, तो ये नाम मात्र का खाता होता है। लाभ हानि खाते की तरह इसमें क्रेडिट पक्ष में शुद्ध लाभ एवं आहरण पर ब्याज लिखा जाता है तथा डेबिट पक्ष में पूंजी पर ब्याज, वेतन, कमीशन, रिजर्व में ट्रांसफर। रिजर्व में ट्रांसफर से मतलब अगर मान लीजिए कि फर्म ये निश्चित करती है कि कुल लाभ का 10% या 20% या निश्चित दर से एक अपन को रिजर्व में रखना है तो वो रिजर्व में ट्रांसफ़र कहलाता है आदि लिखे जाते हैं और दोनों पक्षों का अंतर लाभ या हानि होता है। इसे पार्टनर के लाभ हानि अनुपात में बांट दिया जाता है। तो याद रखना, अगर लाभ हानि नियोजन खाते का डीआर शेष होता है तो लाभ प्रदर्शित करता है, और अगर लाभ हानि नियोजन अर्थात P and L appropriation account का अगर सीआर बैलेंस बचता है तो इसको हानि प्रदर्शित होती है। तो आज हमने अध्ययन किया कि साझेदार जो होते हैं उनके पूंजी खाते किस प्रकार से रखे जाते हैं, उनके खाते रखने की विधियां तथा फर्म का जो लाभ होता है वो किस प्रकार से साझेदारों में विभाजित किया जाता है। धन्यवाद।